हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रोहित और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज सिर्फ स्पेशल वीडियो उन लोगों के लिए है जिनके प्रोडक्ट काफ़ी कॉस्टली होते हैं, $500 से ऊपर के प्रोडक्ट्स हैं या फिर $200 से ऊपर के प्रोडक्ट है। सो Etsy ने एक फीचर लॉन्च किया है मेक एन ऑफर। जैसा कि आप OLX वगैरह पे देख पाते हैं, जो भी प्राइस अगर सेलर ने दी होती है उस पर बायर एक मेक एन ऑफर या एक कोट दे सकता है कि मुझे इस प्राइस में अगर आप दे सकते हैं तो वेल एंड गुड है। तो सेम फीचर यहाँ पे लॉन्च कर दिया है। तो ये दिखता कैसे है, वर्क कैसे करता है, चलिए जानते हैं। सबसे पहले आप एक सेलर की मैं आपको लिस्टिंग दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं तीन बटन आपको डिस्प्ले हो रहे हैं, buy it now, make an offer, add to basket. तो आपने बहुत सारे सेलर्स में देखा होगा ये मेक एन ऑफर का ऑप्शन नहीं आता है, बिकॉज ये लिस्टिंग का जो प्राइस है $980 से ये ज़्यादा प्राइस है, तो इस वजह से मेक एन ऑफर का ऑप्शन यहाँ पे आपको डिस्प्ले हो रहा है। इसका मतलब क्या होता है, जैसा कि आप बायर हैं तो बायर यहाँ पे क्या कर सकता है, एक ऑफर दे सकता है जो सेल कर रहा है सेलर को कि आप इसको किस प्राइस में खरीदना चाहते हैं। लेट सपोज $980 प्राइस है तो आप इसको 900 में खरीदना चाहते हैं, तो सिंपल यहाँ पे $900 की आप प्राइस पुट करेंगे एंड सेंड एन ऑफर पे क्लिक कर देंगे। सेंड एन ऑफर पे क्लिक करने के बाद उसके मैसेज बॉक्स में एक मैसेज चला जाएगा कि आपको एक ऑफर मिला है $900 का, अगर आप एक्सेप्ट करना चाहते हैं तो एक्सेप्ट कर लीजिए, अगर डिक्लाइन करना चाहते हैं तो डिक्लाइन कर दीजिए। अगर एक्सेप्ट कर लिया जाता है तो जो बायर है उसके पास $900 का प्राइस आ जाएगा और वो $900 के अंदर प्रोडक्ट को परचेज कर पाएगा। सिंपल। एंड ये अब फीचर काम कैसे करेगा, कहाँ से इंप्लीमेंट करना है एंड ये कैसे अप्लाई होगा आपके स्टोर के अंदर। अगर आपके कॉस्टली प्रोडक्ट हैं, आपके कोई प्रीशियस प्रोडक्ट्स हैं जो काफ़ी कॉस्टली है और लग्जरी प्रोडक्ट्स हैं, सो बेसिकली उन लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल है और ये अदर कंट्रीज में ऑलरेडी चल रहा है। अभी रिसेंटली इन्होंने इंडिया में लॉन्च किया है। जैसे ही आप अपने मार्केटिंग के सेक्शन में जाएंगे, सेल्स एंड डिस्काउंट में जाएंगे, तो आपको इस तरीके का एक पॉपअप वहां देखने को मिल जाएगा। वहां पे लिखा हुआ help move your inventory with make an offer. जैसा कि आप देख पा रहे थे बटन वहां पे लिखा हुआ था। एंड आपको एक चीज और मैं बता देता हूं, इसी सेलर के आप दूसरे प्रोडक्ट पे जाएंगे तो वहां आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलेगा। यहाँ देखिए पाइन वुड हैंडीक्राफ्ट का दूसरा प्रोडक्ट मैंने ओपन किया है, यहाँ पे सिर्फ दो बटन देखने को मिल रहा है, check out with PayPal, add to basket. Make an offer का प्रोडक्ट का यहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा है। क्यों नहीं आ रहा है? बिकॉज ये काफी लो जो प्राइस का प्रोडक्ट है वो काफी हाई प्राइस का प्रोडक्ट था, इस वजह से जो आप इसमें अगर डिस्काउंट नहीं देना चाहते तो आप उस बटन को मत लगाइए। अगर आप वहाँ नेगोशिएशन चाहते हैं, क्योंकि उस प्रोडक्ट की प्राइस भी ज़्यादा है, अगर कोई नेगोशिएट करके $50 या $60 का डिस्काउंट चाहता है तो आप उसको दे पाएंगे और वो परचेज कर पाएगा। बिकॉज अदर सेलर्स अगर कोई डिस्काउंटेड प्राइस में दे रहा है, अगर वो नेगोशिएट नेगोशिएशन करना चाहता है आपसे, तो उसके लिए एक ऑफर क्रिएट हो जाता है और वो बायर के लिए भी अच्छा है और सेलर के लिए भी अच्छा है। ये काम कैसे करता है आपको चलिए जानते हैं। सिंपल यहाँ पे Etsy की जो वेबसाइट है वहां पे आपको इसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। यहाँ पे देख पा रहे हैं let's buyers make an offer on your listings, try new optional tool.
यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इस तरीके का एक पॉपअप आपको देखने को मिलेगा, set the maximum discount you consider. सबसे पहले आप देख रहे हैं यहाँ पे जैसे आप ये अप्लाई करेंगे स्टोर पे, ये पूछेगा कितना परसेंट आप मैक्सिमम डिस्काउंट देना चाहते हैं और कितना नहीं देना चाहते। चलिए अप्लाई करके देखते हैं सबसे पहले इस फीचर को कैसे अप्लाई होगा। सिंपल यहाँ पे आपको सेटअप पे क्लिक कर देना है। सेटअप पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरीके का पॉपअप आपको देखने का मिल जाएगा। यहाँ पे देख पा रहे हैं let buyers make an offer to help clear out the inventory, turn on the specific listing और योर होल शॉप। आप किसी लिस्टिंग, पर्टिकुलर लिस्टिंग पे भी ये फीचर को अप्लाई कर सकते हैं और पूरे स्टोर पे भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Set a discount maximum to only get offer worth your time. अगर आप चाहते हैं कि आप सौ डॉलर तक का ही डिस्काउंट देना चाहते हैं या उससे ज़्यादा का नहीं देना चाहते, तो आप ये भी आप यहाँ पे सेट आउट कर सकते हैं कि आप कितने का ऑफर यहाँ पे देना चाहते हैं। Only accept an offer if you want it. आप एक्सेप्ट जब भी करें जब आप उसको चाहते हैं, ऐसा नहीं कि सारे ऑफर एक्सेप्ट हो जाएंगे। सो, यहाँ पे चलते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ देखना है which listing you buyers make an offer. यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ऑल ऑफ माई लिस्टिंग। अगर आप इस पर क्लिक करते हैं तो सारे लिस्टिंग पे बटन आने लग जाएगा, डिस्प्ले होने लग जाएगा। अगर आप चाहते हैं स्पेसिफिक लिस्टिंग पे डिस्प्ले हो तो स्पेसिफिक लिस्टिंग पे क्लिक करके आपको चूज लिस्टिंग पे क्लिक करके लिस्टिंग को चूज कर लेना है। पर्टिकुलर जो हाई एंड हाई प्राइस के प्रोडक्ट है उनको आप यहाँ पे इसे चूज कर सकते हैं, लिस्टिंग को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आप नीचे आ जाते हैं what's the maximum discount you consider it, buyers won't be able to send a offer below the amount. इसका मतलब है अगर आप चाहते हैं कि सौ डॉलर का ही मैं डिस्काउंट दे सकता हूँ मैक्सिमम, इससे ज़्यादा मैं नहीं दे सकता, मेरी कैपेसिटी नहीं है, तो आप सिंपल यहाँ पे आप लगा सकते हैं ट्वेंटी परसेंट ऑफ देना चाहते हैं, थर्टी देना चाहते हैं, फोर्टी देना चाहते हैं। अगर इससे ज़्यादा नेगोशिएशन अगर वो करता है तो वो आपको ऑफर सेंड नहीं कर पाएगा, आपको वहाँ पे मैसेज में ऑफर नहीं डिस्प्ले होगा। अगर आप चाहते हैं कि सारे कोई कितना भी ऑफर दे सकते हैं, कोई कितना भी अमाउंट पुट करके आपको ऑफर सेंड कर सकता है, तो आप यहाँ पे सिंपल क्लिक कर देंगे रिसीव ऑल ऑफर्स। अगर आप चाहते हैं ट्वेंटी डॉलर का ऑफर देना चाहते हैं, थर्टी का देना चाहते हैं, फोर्टी का, तो यहाँ देख पा रहे हैं ट्वेंटी डॉलर के अंदर से हंड्रेड डॉलर का है तो एट्टी डॉलर्स आपको you won't get offer below eighty dollar के जो ऑफ, नीचे जो अगर कोई बिड करता है तो आपको उसके ऑफर्स नहीं मिलेंगे। थर्टी डॉलर के अंदर सेवेंटी डॉलर से नीचे के बिड नहीं मिलेंगे, फोर्टी डॉलर्स के अंदर सिक्सटी से नीचे नहीं मिलेंगे। अगर आप चाहते हैं कोई लेट सपोज हंड्रेड डॉलर का प्राइस है आपका प्रोडक्ट और वो ट्वेंटी डॉलर बिड कर देता है, वो भी ऑफर आपको मिले तो वो भी आप यहाँ पे रिसीव ऑल ऑफर्स पे क्लिक कर देंगे एंड सेव एंड अप्लाई पे क्लिक कर देंगे। सिंपल इस पे क्लिक करने के बाद सारी लिस्टिंग्स पे आपके जो मेक एन ऑफर वाला ऑप्शन डिस्प्ले होने लग जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप सोच रहे होंगे कि इसको हटाना चाहते हैं तो कैसे हटाएंगे। आप जब अप्लाई कर देंगे इसको तो यहाँ से हटाने का ऑप्शन भी यहाँ पे आपको डिस्प्ले होने लग जाएगा और जिन लिस्टिंग्स पे आपने अप्लाई कर रखा है उन लिस्टिंग्स लिस्टिंग्स पे से आप उस ऑप्शन को हटा भी पाएंगे। अगर आपको इस वीडियो के अंदर कोई भी इशू आता है तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर इस फीचर को अप्लाई करने में कोई भी इशू आता है तो नीचे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं कि ये इशू आ रहा है, तो हम आगे नेक्स्ट वीडियो उसी टॉपिक पे बनाएंगे।
एंड अगर आप हमारा Etsy Mastery Course ज्वाइन करना चाहते हैं तो वो आप हमारी वेबसाइट पर जाके ज्वाइन कर सकते हैं। उसका प्राइस फोर डबल नाइन सेवन है। इसमें हमने फिजिकल हो या डिजिटल प्रोडक्ट सारे प्रोडक्ट कवर किए। आप फिजिकल प्रोडक्ट को भी सेल कर सकते हैं, डिजिटल को भी सेल कर सकते हैं। बिकॉज अभी न्यू सेलर्स की ऑनबोर्डिंग नहीं हो रही है, तो मेरा सजेशन है कि आप अपनी ई कॉमर्स वेबसाइट बना के उस पर भी ऑर्डर्स ला सकते हैं। अगर आप ई कॉमर्स वेबसाइट बनाना चाहते हैं अपने डिजिटल प्रोडक्ट के लिए या फिजिकल प्रोडक्ट के लिए, तो आप नीचे दिए गए नंबर्स पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस के अंदर आपको एक ई कॉमर्स वेबसाइट बना के दे देंगे। प्लस आपको गाइड करेंगे कैसे आपको एड्स के थ्रू अपने फेसबुक एड्स, गूगल एड्स के थ्रू सेल्स जनरेट करनी है और कैसे एक प्रॉफिटेबल ई कॉमर्स बिजनेस बनाना है। एंड डिजिटल प्रोडक्ट भी आप अपने ई कॉमर्स वेबसाइट के थ्रू सेल कर सकते हैं। एंड डिजिटल प्रोडक्ट के अंदर हम आपको 50 डिजिटल प्रोडक्ट भी फ्री ऑफ कॉस्ट देते, देते हैं रीसेल करने के लिए। आपको प्रोडक्ट बनाने की भी जरूरत नहीं होती, डिजिटल प्रोडक्ट आपको ऑलरेडी क्रिएटेड मिलेंगे और आपको सिर्फ एड्स रन करके उनको सेल करना है। सो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, see.